हाई स्टुदेंट्स वेरकम तुमाई यूटुब चैनल मैश्वीलेज मैं आपका मैस्टीचर तुरुन पंडे यूटुब पर इस समय एक्सराइज 2.1 इनवर्स तिनोमेटिकल फंचिन ग्लास 12 सब्सक्राइज 2.1 पंडेस इसके बाद आपको मालूम होना चाहिए कि 1 by 2 value होगी आपकी 30 degree मतलब 5 by 6 तो आपका यह answer होगी है 5 by 6, very easy, now second question, second question आपके पास है बाकी मैंने इसका theoretical explanation अलड़ी पहले होगी पहले बनायो है वीडियो इनको आप देखा हुए स्ट्री अश्पर्च केरी रहें को से सब्सक्राइब में जाएगा इसका भी अंसर आजाएगा 556 इसका नेक्स पोस्टेन है 10 inverse minus root 3 तो आपको बताते हैं कि 10 inverse minus x minus 10 inverse x होगा है यहां से minus 12 आजाएगा और root 3 value किसकी होती है 10 में root value होती है 1060 की इतमीज 5 by 3 1060 की होती है इतमीज 5 by 3 1060 की होती है इतमीज 18 साथ यह आजाएगा minus 5 by 3 इसके बाद next question है 5 वाइस का cos inverse minus 1 by 2 पूरे explanation के साथ मैंने आपको पढ़ाया है cos inverse minus x होता है pi minus cos inverse x पूरे explanation के साथ पढ़ाया है तो यहां पर यह हो जाएगा pi minus cos inverse 1 by 2 आप यहां पर देखे क्या होगा यह हो जागा pi minus cos inverse 1 by 2 value हो जाएगी cos 1 by 2 होती है cos 60 की फिरो sin 31 by 2 होगा cos 60 हो जाएगा 1 by 2 cos 60 को जाएगा pi by 3 और यह हो जाएगा pi minus pi by 3 cos inverse cos x हो जाएगा और यहां से आजाएगा 2 pi by 3 लास्ट 6 नमबर कुच्चन है 7 ना रहा होगा 10 inverse minus 1 यह हो जाएगा minus 10 inverse 1 और यहां से 1 किसकी value हो जाएगी 1045 की और यह 10 inverse 10 x हो जाएगा x यह answer आगे minus pi by 3 थैंक्यू उट्रेंग्स बहुत फुरा था जंदी में बताया है लेकिन बहुत असाम था इसलिए कोई टाइम नहीं लगा thank you बुलाबचा पुली नहीं